हेलो ट्रेंट्स आप देख रहे हैं जाइडर बिक्की आरभी और हम अभी निकल रहे हैं रमघड़वा की और छोटा साथ टेप करने देखिए आप लोग और मैं जे लीए है हालो गाईज तो अभी हम सुगोली आ चुके हैं और हम घड़वा की और निकलने वाले हैं तो अभी यहां से निकल रहे हैं फिर आप लोगो दिखादे हैं क्या क्या है और बस सुगोली पार ही कर रहे हैं तो मेरा वीडियो देखिए और अच्छा लगए तो लाइक और सुस्क्राइब किजिए, बेल आइकन दबाना नहीं बिले, तो सेर करते रहिए मेरे वीडियो को. आगे रास्ते थोड़े बहुत चूटे हुगया है, जो आएंगे यह आप देख सकते हैं, यह पूल से पहले थोड़ा चूटा हुगया है, पीछे रास्ते बन गया है, और यह ब्रीज के आगे से फिर जोट सही है, तो और भी आप देख सकते हैं, और हम यह आगे हैं सुखोली यह पूल के पास यह खर्दा ऑनदी इसयो भी आप लोग बोल सकते हैं, और यह पूल बहुत पुराना है, अंग्बेदी का बनाया हुआ है, अगर आप लोग इसके बारे में ज्यादा डीटेल चाहिए तो आप यहां रास्ते थोड़े खराब हैं तो अब यहां से आ जाएंगे रास्ते अच्छे यह मंदिल है और यह वाई पता ना क्यों मुझे गूर के देख रहा है जैसे का ही जाएगा मुझे चलो फिर इससे आगे ही बढ़ते हैं ताकि यह पिछे रहें और आप लोग वीडियो दे सब्सक्राइड के मजह लेते रहें यह तो अब रास्ता यहां सही थोड़ा बहुत आए गर बहुत आएगा फिर आगे मेरे क्याल से बेला नाहर के पास में फूल बंद रहा है वहा थोड़ा बहुत प्रूटा हुटा हुगा है ने अकर आप यहां सुगरली कभी आना चाहत या कभी आयों तो सुगरली पूल पे आ रहे हैं आप सिक्राना नदी के पास में तो यहां के पेड़ा खाना ना भूले यहां बहुत अच्छा बनता है को वजीज बनता है कर एक बार आप खाओगे तो दुबारा जुरूर्ट आओगे यह रोड अभी अभी बनाए है नया इकिदि पाले यह तो बहुत घंडे थे और पाले जब बारिस औरी सोता था तो ये रोड जो भी है वो डूब जाता था अंदर पानी के अंदर बार वाली छेतर रहना थोड़ा बहुत बावत बाते रहते हैं रहते हैं तो में यह डूब जाया करते थे तो यह अभी बहुत जाला है जोड़का अब तो साहिद कभी इस पर पानी यहां भी ने पाई अगर बाई चांस यहां पानी आ जाया तो संभ्डूपुली गहां देज जाएगे आप तो इधर देख सकते हैं साइट साइट में और तो देखते हैं राइट आप यह जब द्रॉट जाती है जमड़ु तो गए जिसके रंबड़व आएगा रंबड़ु आगे जग्षोल आएगा अगर आप नेपाल जाना चाहते हो तो आप इसी रोट से जाईएगा जब्सूर होते होगे लेकिन अभी हम जमबड़ा तक ही जाएंगे तक सब्सक्राइब नहीं जा पाएंगे और यह आप लोग यह मेरा वीडियो देख रहे हैं वाई लाइब कीजिए कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करते रहे हैं बेल आइकन भी दबा देजिएगा मेरा जो नहीं वाला व्लॉग है थोड़ा सपोर्ट कीजिएगा अच्छा लगे वीडियो तो लाकि हम जमबड़ा पहुंचने वाले हैं थोड़ा दूरी हैं अगर वीडियो कैसा है कमेंट करके बताना ना बूले है यहां एक नया मेंट बन रहा है बिजली वला आप लोग देख सकते हैं राइट साइड में है यह बहुत ही बढ़ा है तो काफी बढ़ा एक से बहुत बढ़ा आ जो आप लोग देखिया चलते हैं रमगडवा उन्हाने पहुंचने वाले ही हैं कि तो थोड़े दी रही हैं मिज़ा ज़ा राइडिंग कर रहे हैं तो सबसे पहले रोड का ध्यान रखिएगा रोड कैसा है जहां कुली मिल रहे है वहां आप थोड़ा घीच सकते हो बट जब भी राइडिंग करें तो पुरी सेब्टी के साथ करें और हेलमेट पहन के ही चलाएं बाई कब क्या हो जाए क्या नहीं पत सेब्टी है और आपके साथ जो चल रहे हैं उनकी भी सेब्टी है तो इतना ध्यान रखके चलें यह आप देख सकते हैं यह थोड़ी बहुत डूटी रोड आ गई और यहां यह जो पूल बन रहा था यह साथ पूल का प्लेट हो चुका है अब बनेगा यह भी रोड बनने वाला है बाकी आगे रुट फीर अच्छी है यह आगिया अच्छा रोड फीर करते हैं रंग़वा की ओच्छा है यहां से रंग़वा स्टार्ट होता है आप लोग देख सकते हैं यहां थोड़े कम बीड है जैसे जैसे आप मार्केट की अंदर जाओंगे आप लूटी ही मिलेगी तो अभी यहां रमखरवा आ चुके हैं यह देख सकते हैं इसार मचली उचली मिल रहा है बगल में और आगे लेफ्ट साइड में हीरो का एजन्सी है अब लोग देख सकते हैं और यहां बस थाना के पास हम लोग पहुंचने वाले हैं रमखरवा थाना यह बच गई अब आगे अड़े जी थोड़ा रुख जाया करो यह लोग नहीं रुखेगा हमी को रुखना होगा तो भाई इतना द्यान रखना रुखना हमी को पड़ता है जो बाइक से रहता है क्यूंकि यह लोग रुखते नहीं है यह रमखरवा थाना है देख सकते हैं बड़ा देखिए यहां रमखरवा मार्गेट में आ चुके हैं कितने भीड़े हैं आप लोग देख सकते हैं यह सामने हर्मान जी का मंदिल है राइट साइड में और राइट से इधर अंदर जाने का है रास्ता यहां ब्लॉग को एंड करते हैं हम अपना इसी के साथ चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और कमेंट करें और सेर करें